भारत बंगलादेश सबंदों में आज एक नए अध्याय की शुरुवात हुई है इंडिया बंगलादेश फ्रेंड्सिप पाइपलेंग इसकी नीव हमने सितंबर 2018 में रखी थी और मुझे खुशी है कि आज प्रधान मंत्री शेख हसिना जी के साथ इसका उध्गाडन करने का भी अवसर आ गया यह अभी संतोस का विशह है कि कोवीड महामारी के बावजुद भी इस प्रोजेक का काम जारी रहा इस पाइपलाइन से उत्तरी बंगलादेश के विविन्द जीलों को एक मिलियन मेट्रिक टन हाई स्पीड डीजल की आपूर्ति की जा सकेगी पाइपलाइन के द्वारा सप्लाई से खर्चतों घटेगा ही इस सप्लाई का कार्बन फुट्प्रिंट भी कम होगा भरोसे मन और किफायती डीजल सप्लाई क्रिशिक छेत्र के लिए विशेश रुप से लाबदायक होगी स्थानिय उद्योगों को भी इसका लाब मिलेगा आज की वैश्विक स्थिती में कई भी कास्चिल अर्थववस्ताएं अपने खाद और उर्जा सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए जूज रही हैं इस संदर्व में आज के आयोजन का महत्व और भी अधिक है साथियों पिछले कुछ सालों में प्रदानमंत्री सेख हसिनाजी के कुशल नेत्रुत में बांगला देश्व ने उल्लेख नियव प्रगति की है इस पर हर भारतिय को घर्व है और हमें खुशी भी है कि हम बांगला देश की इस विकास यात्रा में योगदान दे पाए हैं मुझे विश्वास है कि हम पाइप्लाइंग बांगला देश के विकास को और गति देगी और दोनों देशों के बीच बड़तिक कनेक्टिविटी का भी उत्कुष उदारन रहेगी विकास को और गता देशन के पाइप्लाइंग ऑप्लाइंग विश्वास प्राइप्लाइंग नावस्टिय। झाल झाल